नमस्कार दोस्तों, मैं हूं धीरज और स्वागत करता हूं आपका स्टडी डॉट कॉम में। तो पिछले दिनों में मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपसे पूछा था कि क्या आपको Per Day टास्क चाहिए। आपने बोला था कि हाँ जी सर, हमको टास्क चाहिए। ठीक है, तो चलो आज से शुरू करते हैं। ये है आपका डे वन और आपको Per Day एक टास्क मिलेगा, दो टास्क मिलेंगे, ठीक है ना, और आपको जो है उसको पूरा करना होगा यदि आप एक ईमानदार स्टूडेंट हैं तो। और यदि आप क्लास ट्वेल्व रेनबो या I mean कि 100 मार्क्स English में यदि आप अच्छे नंबर लाना चाहते हैं तो फिर आपको ये टास्क जरूर पूरा करना चाहिए। ओके, सो देखो, टास्क को बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि फर्स्ट ऑफ ऑल आपके पास कुछ बुक्स होने चाहिए। एक तो आपके पास रेनबो पार्ट टू, ठीक है ना, मतलब ये जो आपका सामने ये जो बुक दिख रहा है, एक तो ये बुक आपको होने, आपके पास होनी ही चाहिए। दूसरी जो बुक आपको होनी चाहिए वो होनी चाहिए स्टोरी ऑफ English की, ठीक है, स्टोरी ऑफ English की एक बुक होनी चाहिए। और तीसरी जो बुक आपके पास होनी चाहिए वो होनी चाहिए क्वेश्चन बैंक, ठीक है। स्टोरी ऑफ English की बुक मार्केट में मिल जाती है, दस बारह रुपये दाम है इसके, बाकी कुछ खास नहीं है। ऐसे हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी आपको मिल जाएगा, विद्या वाहिनी ऐप पे भी मिल जाएगा, तो हर जगह मिलेगा। ओके, क्वेश्चन बैंक आपको एक लेना पड़ेगा, ये इंपॉर्टेंट है। देखो, क्वेश्चन बैंक English, हिंदी और हर एक सब्जेक्ट के लिए इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन बैंक यदि आपने ले लिया है किसी भी प्रकाशन का तो फिर आपको लेने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन यदि आपने नहीं लिया है तो आप आलोक पब्लिकेशन का ले लेंगे, ठीक है। मैं किसी पब्लिकेशन को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। ओके, तो अगर आपने किसी भी पब्लिकेशन का ले लिया है तो आपको लेने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन यदि आपने नहीं लिया है तो आप आलोक का क्वेश्चन बैंक ले लेंगे, ठीक है। अच्छा, क्वेश्चन बैंक से क्या होगा? क्वेश्चन बैंक में आज तक, मतलब पीछे के नौ दस सालों में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो सारे के सारे रहते हैं, उसमें आंसर के साथ रहते हैं। तो हम लोगों के पास एक आइडिया होगा कि हाँ जी, इस तरीके से हम लोगों को सारी की सारी चीज़ें करनी है। एक एकदम एक स्टेप लेके चलेंगे, जैसा कि आपको पता है ऐसे पूछा जाता है, लेटर पूछा जाता है, एक्सप्लेनेशन पूछा जाता है, तो हर एक चीज़ को साथ लेते हुए हम लोग जो है एक एक करके आगे बढ़ेंगे, मतलब एकदम से धड़ल्ले से आगे नहीं बढ़ेंगे। तो आपका आज का जो, जो टास्क है वो बड़ा ही आसान है। बहुत लोगों को, बहुत लोगों ने ये टास्क कर भी लिया होगा। यदि आपने भी कर लिया है तो कमेंट में मैसेज करो, ठीक है। आपको मिलेगा आज कि प्रोज में ग्यारह चैप्टर्स हैं, ठीक है, और पोएट्री में कितने दस चैप्टर्स हैं। और आपको पता है कि प्रोज में ये जो ग्यारह चैप्टर्स हैं इसमें ग्यारह लेखक, ओके, और ये यहाँ से दो नंबर के क्वेश्चन आपके आते हैं। और पोएट्री में ये जो दस चैप्टर हैं यहाँ से पाँच नंबर के क्वेश्चन आते हैं। तो कुल मिला के सात नंबर, मतलब सौ नंबर में सात नंबर तो आपका यहीं पे है, ठीक है ना, ओके। तो आपको क्या करना है, ये प्रोज के जो ग्यारह लेखक हैं और जो चैप्टर्स हैं उन लेखकों और चैप्टर्स के नाम, जैसे मान लो I have a dream किसने लिखा, अगर कोई आपसे पूछ दे तो आपको याद होना चाहिए मार्टिन लूथर किंग जूनियर ने लिखा। ओके, अगर कोई पूछ दे माई ग्रैंड मदर्स हाउस किसने लिखा तो आपको याद होना चाहिए कि भाई कमला दास ने लिखा है। ओके, टू ऑटम किसने लिखा, जॉन किट्स ने लिखा है। या फिर कोई घुमा के भी पूछ दे कि बताओ जाकिर हुसैन ने क्या लिखा है, तो भी आपको याद होना चाहिए कि भारत इज माई होम उनके द्वारा लिखा गया है। दोनों टाइप से आपको चीज़ें याद होनी चाहिए, एकदम आप याद कर लो। और यही आपका टास्क है, अगर आप इसको आज कंप्लीट कर लेते हो तो समझो कि सात नंबर आपके पक्के हो गए, ठीक है। और फिर हम लोग मिलेंगे दूसरे दिन एक नए टास्क के साथ। यदि आप इसको कंप्लीट कर लोगे जब भी, तो आपने आपको लिख देना है यहाँ कमेंट बॉक्स में आके कि हाँ जी सर मैंने कंप्लीट कर लिया। ओके, तो इतना आपको कर देना है। ओके, चलिए, थैंक यू सो मच, मिलते हैं डे टू पे एक नए टास्क के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।